जदयू अपने को राष्ट्रीय पार्टी कहती है, क्या उसके राष्ट्रीय अध्यक्ष की यही भाषा है प्रधानमंत्री के बारे में? शर्मनाक है। क्या नीतीश कुमार से मैं पूछूँगा, आपके राष्ट्रीय अध्यक्ष की यही शालीनता है? आज तक आजाद भारत के इतिहास में किसी भी प्रधानमंत्री के बारे में इस तरह की हल्की बात, गाली गलौज नहीं किया गया। ये देश के गरीबों का अपमान है, देश के पिछड़ों का अपमान है। और ललन बाबू की ये सामंतवादी अहंकार बोल रहा है। मुझे मालूम है उनको तलखी लगी है, वो एक अलग बात है, लेकिन क्या सारी मर्यादा, शालीनता सब भूल जाएँगे? और आज मुझे ललन बाबू से एक ही सवाल पूछना है, हमारे प्रधानमंत्री पर उनकी इतनी आपत्ति है तो उन्नीस के चुनाव में लोकसभा किसके बलबूते पर जीते थे? नीतीश बाबू के बलबूते जीते थे क्या, कि नरेंद्र मोदी के नाम पर जीते थे? ये सच्चाई नहीं है क्या? ये बहुत पीड़ादायक है, मैं बहुत इसकी भर्त्सना करता हूँ। और देश की जनता तो जवाब देगी ही देगी, बिहार के गरीब, बिहार के पिछड़े और बिहार की जनता, तीनों उनका जवाब देगी।
सी सीएम ने कहा है कभी मैं भाजपा के साथ कभी नहीं जाऊँगा।
तो ये तो हम ही पहले कह चुके, अमित शाह पूर्णिया की रैली में बोल चुके, और नीतीश बाबू को ये याद आ रही है पच्चीस साल के बाद कि मैं नहीं जाऊँगा। केंद्रीय मंत्री रहे, उन्नीस साल मुख्यमंत्री रहे, पूरा भाजपा का सहयोग लिया, नरेंद्र मोदी के कंधे पर इतना जीते, चौदह में दो हो गए थे, सबको याद है। अच्छी बात है, अब नीतीश बाबू के लिए भी भाजपा के दरवाजे बंद है।